आज मेरा चानक ही प्रोग्राम बन गया कि सुबह की ब्रिकवास में उपमा बनेगा कैसे प्रोग्राम बना ये आपको आगे के ब्लॉग में पता चलेगा लेकिन मैं उपमा कैसे बनाती हूँ ये भी आपको आगे के ब्लॉग में पता चलेगा कैसे हर बार खिले खिले एकदम non sticky उपमा बनाए इसमें कुछ tips and tricks नहीं है बस आप steps follow करेंगे आपको पता चल जाएगा कि कैसे उपमा बनाना है तो यहाँ पर मैं सूजी ले के आई थी तो एक बार मैंने इसे test कर लिया कि कहीं पहले से केड़े उड़े तो नहीं है तो मैं जब भी सूजी ले के आती हूँ मैं उन्हें fry करके रख देती हूँ या हलवा बनाना हो या उपमा बनाना हो सभी में थोड़ा roasted सूजी चलता है तो अब यहाँ पे low flame पे इसको हम fry कर लेंगे तो जैसी मैं fry कर रही थी तो मैंने सोचा कि आज नास्ता में मैं यही बना लेती हूँ उपमा तो ज़्यादा कुछ नहीं सबजियां मैंने निकाल ली जो जो मैं देखा कि जो जो फ्रिज में available था वो वो सबजियां मैंने निकाल ली तो यहां मैंने एक कैप्सिकम लिया है एक नहीं होगा मैं half यूज करूंगी दो हरी मिर्ची ली है दो गाज़र लिया है और कुछ बीन्स लिये है और कडी पता लिया है और एक प्याज लिया है तो जब तक मैं सबजियों को धो रही थी सूजी भी अच्छे से fire ःधा, सून्दी सून्दी हो गई थी तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ ठंडा करके container में रख लूँगी जब तक ठंडा होता है सूजी तब तक मैं सबजियों को chop कर लेती हूँ तो बारिक बारिकी सबजिया चॉप करें जो जो आपके पास अबलेबल हो सबजिया वो डाल सकते हैं कुछ नहीं हो तो आप आज के साथ और टमाटर के साथ भी सिफ बना सकते हैं तो यहाँ पे मैंने कुछ कुछ सबजिया मैंने ले ली है तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे 3 टेबल स्पून के अरांड मस्टर्ड ओयल लिया है और इसमें पीनट को फ्राई करेंगे तो लो फ्लिम पे फ्राई करें ताकि जो पीनट है कुरकुरे से हो सके तीर्च पे करने से क्या होता है ना पीनट ऊपर से जल जाते हैं लेकिन अंदर से कच्छे ही रहते हैं अब छोके की त्यारी करते हैं छोके के लिए मैंने यहाँ पे राई लिया है लाल मिर्ची ली है और करी पत्ता लिया है तो इसका ही छोका लगाएंगे हम लोग अब one by one करके सारी सबजियां add करेंगे सबसे पहले add करेंगे हम लोग प्याज और बीन्स क्योंकि यही दोनों को पकने में थोड़ा टाइम लगता है बाकि सबसबजियां तो तुरंत में हलकी soft हो जाती है तो प्याज और बीन्स को थोड़ी देर हम लोग डालके fry करेंगे ताकि यह हलका soft हो जाए और पक जाए दो मिनट तक प्याज और बीन्स को fry करेंगे और उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा green piece add कर दिया यह frozen green piece है अभी तो season नहीं है तो मिलना मुश्कील है पीस अब इसमें हम नमक add कर देंगे और नमक के साथ इसे fry करेंगे जैसे ही सबसबजियां थोड़ी soft हो जाए बाकी की दोनों सबजियों को भी है मैंने इसमें add कर दिया जैसे की गाज़र और कैपसिकम तो अब यह भी तुरंट soft हो जाएगी जादा time इस पे भी नहीं लगेगा थोड़ी देर ही fry करेंगे क्योंकि नमक पहले से डला हुआ है तो तुरंट यह भी soft हो जाएगा मैंने यहाँ पे 1 by 4 cup सूजी लिया है जो अभी मैंने तुरंट ही roast किया था इसमें 2 glass पानी अड़ कर दिया थोड़ी देर एक उबाल आने के बाद हम लोग क्या करेंगे न फ्लेम को लो कर देंगे ताकि सूजी पकनी ज़्यादा ज़रूरी है तो जैसे यह एक उबाल आएगा हम लोग इसे बिल्कुल ही low flame पे cook करेंगे ताकि सूजी अच्छे से cook हो जाए तो मैं सब्जीया तो बहुत सारी डालती हूँ क्योंकि मुझे पसंद है अगर noodles बनाओ या कुछ भी बनाओ मैं सब्जीया जितनी मिलती है मैं add कर देती हूँ ढ़क के low flame पे थोड़ी दिर पकाने के बाद यह सूजी पक गया है पुरी तरह से अब इसमें फ्राइ किये हुए peanut थोड़ा सधनिया पत्ता दो हरी मिर्ची डालके अच्छी तरह से थोड़ी दिर के लिए इसे चलाएंगे अभी यह थोड़ा moist है दिख रहा है तो अभी low flame पे इसको पानी को वेपर बनने के लिए छोड़ देंगे दिरे दिरे ही पानी वेपर बनता है और सूजी non-sticky उपमा के रूप में आती है आप इस stage पे भी बंद कर सकते हैं थंड़ा होने के बाद थोड़ा उपमा non-sticky हो जाता है लेकिन मैं तो इसको थोड़ा fry कर लेती हूँ ताकि बिल्कुल ही non-sticky type सा दिखे बस हमारा उपमा बन के ready है चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं ऐसे lemon आप last में squeeze कर सकते हैं उसका भी flavor बहुत अच्छा था है मुझे अभी उस समय खाने का मन नहीं था इसलिए मैंने नहीं यूज किया तो यहाँ पर उपमा को मैं थोड़ा decorate कर दे रहे हूँ एक ball में डालके अच्छे सी से मैं पलट दे रहे हूँ और देखे किता अच्छा shape आया है टेस तो mind blowing है जो बोलते हैं कि मुझे उपमा पसंद नहीं है सूजी तो सिफ मीठी होती है उनको एक बार आप ये disc बना के खिलाए तारीफ पाएंगे बहुत जादा ही और ये best नास्ता बन जाएगा आपके घर का एक बार बस इसे ट्राइ करिएगा अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो please like, follow and share with your friends बाई बाई